आमंत्यत करूंगी श्री महिंद्र प्रताप अवस्ती जी को जो कि रिजिस्ट्रार है हाई कोट में कृप्या पदारें और दो शब्द कहके इस मौके को और खुबसूरत बनाएं आप सभी का अविनंदन और मुझे बहुत खुशी है कि help you trust उत्रोतर बहुत अच्छे कार कर रहा है और ये मुझे लगता है साइद इनकी 11 या 12 किताब है जिसका publication help you trust ने किया है इसके पहले भी नीरत जी और मसूर सायर अनवर जलालपुरी और अन लेखुकों की किताबों का publication ही ना किया है बलकि उसका प्रिचार और प्रिसार भी बहुत अच्छे से ये करते हैं जिस तरह से भी बताया गया कि करोना काल में या उसके पहले भी help you trust के द्वारा बहुत से सामाजिक, सांस्कृतिक और सेक्षिक कारे जा रहे हैं गरीब बच्चों के education के लिए और एक और सबसे बड़ा कार कर रहा है रक्त दान का ये विर लगाते हैं और एक ऐसा कार जो मानवी से वाँ से जुड़ा है उसके लिए help you trust जाना जा रहा है ना कि बल लखनों में बलकि पूरे भारत वर्स में और बलकि करोना काल में विदेशों में भी help you trust का नाम गया आज इतनी अच्छे अच्छे विभूतियां यहाँ पे आई चाहे वो एलन के हैड हो हमारे उप मुख मंतरी उतबरदेश आसन हो या विजलाल जी और कई चिकितसक सुरिकांत जी यहाँ फूबस्ते थे एक और बात मैं हूंगा राजे सगरवाल जी भी बैठें सेंटर जो सेवी संपन है इतने बड़े चिकितसक होने के बाब जूद भी आप बहुत ही विनम्र है और जो एक सेवा भाव है कि हम किसी मरीज को कैसे स्वस्त करें यह भाव पर देख चिकितसक में अगर है बहुत अच्छी बात है मेरे पिताम है कि पिताम है सिविल सर्जन थे अंग् मेरा चोटावाई भी डॉक्टर मैंमलों का एक असपताल भी हा महुआ में जो 1929 में इस्तापद रुए था और एक अन ठाले भी हमारा परवरण चलाता है जो महत्मा गांधी जी के दोरा 1929 में ही महवा में इस्थापित किया गया था और उस समय डाक्टर सुधी नवस्थी जी जो हमारे ग्राणफादर के ग्राणफादर थे वो 95 एर्स के थे उन्होंने इस्थापित किया था जो आज भी चल रहा है बिना किसी सरकारी साहिता के जो अनाथाले में रह रहे थे बच्चे वही इसको चला रहे हैं और हमारे ही परवार का कोई उसका पदेन अध्यक्ष होता है मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जैसे अभी एलन के हैड बोल रहे थे कि हमें कहीं न कहीं से जीवन बहतर बनाना है और हमारे जो मुकती थी थे वो भी बोल रहे थे आप एक एकाही होकर व्यक्ति होकर आप यदी परमार्थ का काम करते हैं अगर अपने इस जीवन में रहे के किसी का भी अच्छा कार करते हैं हमारी राक्टर सत्या सिंग जी है यह जब सर्वेस में थी तब भी और सर्वेस के बाद भी अभी कोटा में जो घटनाएं घट रही है उसकी उपर बहुत अच्छी किताब सत्या जी ने लिखी है वो साहद में ने उनसे कहा भी है कि आप इनको भेंट कीजिए और एक सेशन आप वहां रखिए बच्चों की बीच में बहुत अच्छे से आप समझाएंगी भी उस नकारात्मक्ता से उन बच्चों को आएं और इतना चाप बोल रहे थी कि आपका ही भासन सुन के बच्चे उस इस्तिती से निकाल आएंगे तो एक है अरजुन ने स्रीकेशन जी से पूछा गुरू बनाने योग कौन है तो स्रीकेशन जी ने कहा जो व्यक्ति दूसरे के दुख दर्द को ना केबल महसूस करें बलकि दूर करने की कोसिस करें ऐसा वैस्तों कुण धारी व्यक्ति गुरू बनाने योग है चारो वेदों का ग्याता हो ब्रामण कुल में जन्मा हो पर यदि उसके अंदर बैस्तों गुड नहीं है तो वो गुरू बनाने योग नहीं है कोई जाती धर्म की बात नहीं थी तो उनका कहना था भले ही कोई अनपड हो कहीं भी जन्मा हो किसी घर परवार में पर यदि उसके अंदर पर उफकार की भावना है तो वो गुरू बनाने योग है उसी को नर्सी महता जी ने भी कहा है वैसना उजन तो तेने कहिए जे पीर पराई जाने रहे तो आज के सकारक्रम में इस पुस्तक लोकारपण में जैसे जीतन परशाद जी जब आप एजुकेशन में थे प्रिंस्वल सेकर्टी तो आपने मेरी पिताजी और मेरी किताब है मैं एक लेखक हूँ मैं हाई कोट का परचे दिया ठीक है पर मैं महेंदर भीश्व के नाम से लेखक भी हूँ और लेखक ही हूँ क्योंकि जो नौकरी है वो एक समय तक रहेगी पर जो लेखन है वो रहेगा और इस देह के बाद भी रहेगा क्योंकि हम लोग 100 साल लेके आये हैं तो 100 साल के बाद भी अगर कोई रहेगा तो वो आपका किया हुआ अच्छा कार रहेगा जो help you test कर रहा है और एक लेखक जो राजिन पसाजी लिखके जा रहे हैं आज वो साधे यहाँ पे हैं कल नहीं रहेंगे हम सब कल नहीं रहेंगे जो आज यहां उपस थे थे पर हमारे द्वारा किये गए अच्छे कार रहेंगे और जो किताबें लिख गए हैं करके जा रहे हैं वो इस थाई रूप से आपका नाम आगे चलाएंगे बहुत बहुत धन्यवाद मुझे समय देने के लिए हमारी बहुत अच्छी संचालिका हैं बिल्कि प्रिंस्पल भी हैं कच्छे कॉलेज की अलका निवेदन जी का बहुत आभार कि उन्होंने मुझे याद कि